राजिस्थान के मुख मंतरी पत की शपत ले रहे अशोक गहलोत के बारे में कई दिल्चस्प जानकारियां सामने आई हैं सबसे बड़ी बात तो यह है कि वे जनता से जुड़े हुए निता हैं और उनकी एक और विशिश्टा यह है कि वे हमेशा पारले जी बिस्किट के बहद शोकीन रहे हैं वे जब भी चुनावी दोरे करते हैं तो उनके पास पारले जी बिस्किट के कई पैकेट रखे होते हैं और ऐसा कोई मौका नहीं आता जब वे नाश्ते या भोजन या बीच में भूक लगने पर पारले जी बिस्किट का सेवन नहीं करते हूं जी यहां पारले जी बिस्किट की विशेष्टा ने अशोग गहलोत को फिर से मुख्यमंत्री बना दिया तो अब इसमें जेजेकर पारले जी बिस्किट की करें या फिर अशोग गहलोत की यह तो सोचने वारी बात है लेकिन अशोग गहलोत और पारले जी के साथ के किस से सबी धूर मशूर हो गये हैं और यह कहा जा रहा है कि अशोग गहलोत द्वारा पारले जी का साथ जिस तरह से दिया गया है उसी तरह से पारले जी ने भी अशोग गहलोत का साथ दिया है और इसी शोग ने उन्हें मुख्यमंत्री बना दिया कहा तो यह भी जाता है कि वे राहुल गांदी के साथ भी जब नाश्टा करते थे तो पारले जी के बिस्किट खोल लेते थे उनके कारकरता भी इस पास से बहुत खुश रहते थे कि कुछ खाने को मिले या ना मिले लेकिन अशोग गहलोत के पास पारले जी के बिस्किट जरूर मिल जाएंगे और उससे चाय और बिस्किट की पार्टी तो हो ही जाएगी रेगिस्तान के दूर दराज अलापों में भी अशोग गहलोत चाय और बिस्किट की पार्टी करते रहे हैं तो हेना दिल्चस्प बाद की पारले जी ने अशोग गहलोत को वो के मंतरी का पद फिर से वापस दिला दिया